Hello friends, स्वागत है आपका आज की नई वीडियो में, जिसमें मैं आपको Canon का जो हमारा MF241D सीरीज का प्रिंटर है, इसमें आप डुपलेक्स फीचर का यूज़ करके एक पेज के बोथ साइड में किस तरह से फोटो कॉपी करेंगे, इसके बारे में आपको मैं बताने वाला हू तो सबसे पहले जो हमारा Two-Sided है, यह हमारा Duplex Printing का ही फीचर है, तो इसको आपने इस तरह से Down Arrow की से इस तरह से नीचे लाना है, इस पे आपने OK करना है, अब इसको आपने One Two-Sided इसको आपने OK कर देना है, तो आप देख सकते हमारा यह फीचर यहाँ पे Enable हो चुका है, प इस तरह से आपने इसको लगाना है, इस तरह से, यह देखिए इस तरह से आप लगाएंगे सबसे कर ले, और इस प्लास को इस तरह से Cover कर देंगे, इसके Cover से, और अब आपको यहाँ पे Start Button पे Click करना है, तो यहाँ पे Display में A4 है, तो A4 हमारा है, तो इसको हम Start कर देखिए, यह देखिए, यहाँ पे Scanning स्टार्ट हो चुकी है, फ्रेंट फेज की, यह देखिए, यहाँ पे दिखा रहा है, Scan Next, तो आपने फिर से इस Cover को इस तरह से Open करना है, और इस Paper का जो Back Side है, इसको इस तरह से, ग्लास के उपर रख देना है, और फिर से आपने इसके Cover को Close कर देन है दोस्तों, फिर से यहाँ से आप Start पे Click करेंगे, तो यह देखिए, डिस्प्ले में हमारी Back Side भी Scan होनी Start हो चुकी है, यह देखिए, अब यह बोल रहा है Star Copying, तो अब आप इसको OK कर देंगे, यहाँ पे OK के बटन से, यह देखिए, इस पे आप प्रेस करेंगे, तो हमारी जो Copy होनी Start हो चुकी है, और आप देख सकते हैं, यहाँ पे, पहले हमारा Front Page आया, यह वापस Machine के अंदर गया, और हमारा Back Page यहाँ पे Photocopy होके इस तरह से बाहर आ चुका है, यह देखिए दोस्तों, यह हमारा Front Page है, और यह इसका Back Side हमारा Copy हो चुका है, तो इस तरह से आप Two वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, तो लाइक जरूर करें, हमारे चैनल पर नए हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, धन्यवाद,